मुझे इस किताब में बड़ी दिलचस्पी थी वीर सावरकर में कि वीरता और ये माफ़ी किधर जा रहा है, इस पर ज़रा चर्चा हो। तो जी आज ये सब किताबें मुझे हाथ लगी और इन सबको मैं पढ़ने वाला हूँ।
साथियों नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशनल जनमंच बलराम कुमार के साथ और हमारे साथ डॉक्टर जनमेजय सर हैं। डॉक्टर जनमेजय सर प्रसिद्ध चिकित्सक के साथ साथ कलमकार हैं, लेखक हैं, कवि हैं और ये कहिए कि अभिनयकर्ता भी हैं। इनका जावा म्यूजिक चैनल है, आप यूट्यूब पर जाकर सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं कि इनके अंदर क्या कला है और साहित्य पढ़ने में काफ़ी रुचि रखते हैं। तो सर से हम आज बात करेंगे। नेशनल जनमंच में स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद। नेशनल जनमंच देखने वाले तमाम दर्शकों, श्रोताओं, इससे जुड़े इस चैनल को प्यार करने वाले सभी को सबका स्वागत है, सबका अभिनंदन है।
आप लगातार जो है से साहित्य का अध्ययन भी करते हैं सर और फेसबुक पे पोस्ट भी करते रहते हैं। कितना रुचि है उसको भी लेकर के, तो क्या कहेंगे सर?
हाँ, हमको लगता है कि हर एक व्यक्ति कहीं ना कहीं साहित्य से जुड़ा हुआ है।
जी।
अब अपना अपना पसंद होता है, कोई व्यक्ति इतिहास पढ़ रहा है, कोई व्यक्ति भूगोल पढ़ रहा है, कोई व्यक्ति जो है कि सामाजिक चीज़ों पर पढ़ रहा है, तो कहीं ना कहीं हर व्यक्ति अपनी पसंद के हिसाब से साहित्य जुड़ा हुआ है। मेरा मानना ऐसा है कि साहित्य इतिहास है, साहित्य भविष्य है, इन सबसे जुड़ा हुआ जो लेखन है उसको पढ़ना बहुत आवश्यक है। तो हमारे दृष्टिकोण में जो जीवन को, जो देश को, जो दुनिया को प्रभावित कर रहा है, जनमानस को प्रभावित कर रहा है, ऐसे ही साहित्य को हम अपना तवज्जो देते हैं।
सर आ, आ, हम आप लोग को बताना चाहेंगे कि सर के जो लाइब्रेरी है उस लाइब्रेरी में एक पुस्तक को मैंने देखा, आ, भगत सिंह की जेल की डायरी। ऐसे तो अन्य और भी बहुत कारगर पुस्तकें, एलन मस्क की पुस्तक भी है और सत्यार्थ प्रकाश, बाबा साहब अंबेडकर के सभी वॉल्यूम हैं उनके द्वारा जो रचित रचित है और तमाम चीज़ें हैं, भारतीय संविधान है, लेकिन भगत सिंह की जेल की डायरी भी दिखाई दिया। सर क्या क्या है आपका विचार?
ये बड़ा ही शानदार है। हमको लगता है कि शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो जेल के अंदर बंद है, जो मौत जिसकी आने वाली है, फांसी चढ़ने वाला है, और वो दुनिया देश के बारे में क्या नज़रिया रखता है उसको लिख रहा है पन्ने पे। तो ये किताब सबको पढ़नी चाहिए। क्या शानदार उन्होंने लिखा हुआ है। वेस्टर्न में क्या हो रहा है, यूरोप में क्या हो रहा है, देश में क्या हो रहा है, देश में जातिवाद क्या कर रहा है, देश कैसे बदल सकता है, तमाम मुद्दों पर उन्होंने क्या शानदार लिखा है। किसी की फांसी होने वाली हो, व्यक्ति ऐसे ही मर जाता है, और ये व्यक्ति देश दुनिया के बारे में लिख रहे थे। इसलिए ये जेल डायरी वाली जो किताब है बहुत ही अद्भुत और शानदार है, इसको जरूर पढ़ना चाहिए सबको।
तो सर आजकल क्या चल रहा है, किस तरह के पुस्तकें पढ़ना पसंद कर रहे हैं सर?
अभी तो आ, मैं बहुत विविध तरह की किताबें पढ़ रहा हूँ, लेकिन जो किताबें अभी लोकतंत्र, राजनीति, देश, बदलाव, बेहतरी, इन सब से जुड़े हुए किताबें मैं पढ़ रहा हूँ। लेकिन आज मेरे हाथ कुछ किताब लगी है बड़ा शानदार, और ये किताब इसलिए हाथ लगे कि एक बड़ा नाम है जो गाहे बगाहे चर्चे में आता है, veer savarkar.
जी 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 जी। हम्म।
Veer savarkar, veer savarkar, विक्रम संपत ने एक बड़ी मोटी मोटी किताब लिखी थी, ऐसा लगता है जैसे उनको लिखने के लिए ठेकेदारी मिला हुआ था, है मोटी मोटी किताब लिखी थी और उसको चर्चा करने के लिए राजनाथ सिंह को बुलाया गया था, यानी कि उसको उद्घाटन करने के लिए।
अच्छा।
राजनाथ सिंह ने उस उद्घाटन में ही ये बात कह दिया था कि गांधी जी के कहने पर SAVARKAR ने चिट्ठी लिखी थी या माफ़ी मांगी थी, ये भी कंट्रोवर्सी का विषय बन गया था।
अच्छा, अच्छा। अच्छा।
तो हमने सोचा कि इतना कंट्रोवर्शियल यदि कोई नाम है veer savarkar, तो भाई उन पर और कोई गहरी किताबें हो तो पढ़ ही लिया जाए। तो एक राइटर है अशोक पांडे जी, बड़ी उनकी शैली अच्छी है, बड़ा रिसर्च करके उन्होंने किताबें लिखी है। तो ये मोटी किताब जो है, चार पांच किताबों का बंडल आज मैंने मंगाई है और ज़रा सोचता हूँ कि इसको थोड़ा गहराई से अध्ययन किया जाए कि veer savarkar ये किधर से है, किधर वीरता है, किधर क्या है, किधर भागना है, किधर माफ़ी है, तमाम बातों को बड़ा पढ़ के अध्ययन करके ही इस पर कोई टिप्पणी की जाए तो अच्छा रहेगा। तो आज किताब आई है।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं एक किताबों का बंडल है आपके सामने, इसको खोला जाएगा और ये एक किताबों का बंडल अभी तुरंत जस्ट आया है और आने के बाद में मैं भी बैठा था तो <laughs> ये सोचा कि इस पर थोड़ा सा बातचीत हो जाए, चर्चा हो जाए।
बिल्कुल बिल्कुल, तो मैं खोलता हूँ ज़रूर ज़रूर।
तो सर इसको खोला जाए थोड़ा।
मैं चाहता हूँ कि जो national janmanch से जुड़े जो जो लोग हैं, जो भी दर्शक श्रोता है, वो कि ये बिल्कुल ये किताबें ज़रूर देखें, क्योंकि बड़ी शानदार किताबें हैं।
खोल रहे हैं सर। बढ़िया से दिखाइए इसको।
देखिए चार पांच किताबें हैं, एक दो नहीं, मैंने एक दो किताबें नहीं, सब शानदार बड़ी किताबें हैं। और बारी बारी से मैं किताबों को दिखाता हूँ। देखिए अशोक कुमार पांडे की SAVARKar किताब, दूसरी किताब है उसने गांधी को क्यों मारा, ये किताब उसने गांधी को, गोडसे ने गांधी को क्यों मारा। दूसरा राहुल संस्कृत्यायन एक बड़ा नाम है जो बहुत भंडा फोड़ते हैं, पोल खोलते रहते हैं, ये किताब है अनात्म बेचैनी का यायावर, यायावर अशोक कुमार पांडे की किताब है, शानदार किताब है, उसने गांधी को क्यों मारा ये किताब है।
अच्छा अच्छा, क्या बात। अनात्म।
और ये SAVARKar पे जो किताब है कि SAVARKar काला पानी और उसके बाद क्या हुआ, तो उनके जीवन से जुड़ा बड़ा शानदार किताब है। और एक विषय और है कश्मीरी पंडितों को लेकर के, अच्छा हुआ बुरा हुआ, भगा दिया, सपोर्ट किया, कई मुद्दे हैं। अभी आपने कश्मीर फाइल फिल्म देखी थी, तो ये ऐसे विषयों की गहराई से अध्ययन करने के लिए किताब बड़ी ज़रूरी था। तो ये चार पांच किताबों का सेट मेरे पास आया है, लेकिन मुझे इस किताब में बड़ी दिलचस्पी थी veer savarkar में कि वीरता और ये माफ़ी किधर जा रहा है, इस पर ज़रा चर्चा हो। तो जी आज ये सब किताबें मुझे हाथ लगी और इन सबको मैं पढ़ने वाला हूँ।
<laughs> तो बहुत ही शानदार है सर जी का जो एक उत्साह है पुस्तकों को पढ़ना, पुस्तकें को पढ़ना, फिर उसको समझना और कुछ उस पर लिखना भी माने अच्छा लगता है सर को। और ये सब चीज़ देखते हैं तो हम लोग को भी चूँकि प्रेरणा मिलता है पढ़ने के लिए और समझने के लिए। तो क्या कहेंगे सर?
हाँ, कहना यही है कि आज की जो युवा पीढ़ी है, जो सोशल मीडिया को और कहीं व्हाट्सअप यूनिवर्सिटी में जो घूम रहा है, उसको उसे जितना जल्दी हो सके बाहर आना है।
जी, जी।
और यथावत या यथार्थ से भरी हुई जो चीज़ें हैं, जो लेखन है, किताबें हैं, साहित्य है, इतिहास है, भूगोल है, उसके तह तक जा करके हकीकत को निकाल करके लेके आना, उसका अध्ययन करना है। जब तक आप अध्ययन नहीं करेंगे आप दावेदारी पेश नहीं कर सकते हैं। इस देश में हक हिस्सेदारी पेश करने के लिए ज़रूरी है कि हम हकीकत को जानें और उसके लिए ज़रूरी है शानदार किताबों को, शानदार लेखन को पढ़ना। तो युवाओं से आह्वान है, किताबें पढ़ें और तह तक जा करके हकीकत को खींच करके लेके आइए।
फेसबुक पेज को भी फॉलो कीजिए और फेसबुक पेज पे हमेशा कुछ न कुछ लिखते हैं हम लोग, वहाँ से पढ़ते हैं सर को। और इस तरह का जो साहित्य है जो साहित्य के बारे में हम लोग नहीं भी जानते हैं उसको भी सर जी खोज कर लाते हैं और सर उसको हम लोग के सामने पेश करते हैं, पढ़ते हैं, उसका अनुभव शेयर करते हैं। ये सारी चीज़ काबिल तारीफ़ है और हम लोग हमेशा कुछ न कुछ सर से सीखने के लिए हम लोग को मिलता है। तो आप सब भी सर को ज़रूर फॉलो करें और इन चीज़ों को समझें। सर जी ने, डॉक्टर जन्मेजय सर ने जो पहल किया है लोगों के लिए, यहाँ के वंचितों शोषितों के लिए जो काम करें किए हैं और करते रहे हैं, उसके लिए हम तो सर का आभारी हैं और हमेशा आभारी रहेंगे।
सोच समझ करके लोकतंत्र में का जो हवा चल रहा है, इस हवा में उड़े नहीं, बढ़िया से वोट दे, अपने मताधिकार का प्रयोग करे और एक ऐसी बेहतरीन सरकार चुने जो देश दुनिया को बदल सके, आपके भविष्य को संरक्षित और सुरक्षित कर सके।
तो बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको। और तमाम दर्शकों से आग्रह है नेशनल जनमंच को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे होंगे तो फॉलो जरूर कर लीजिएगा। तमाम दर्शकों को नेशनल जनमंच देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया। साथियों, नेशनल जनमंच को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी को बजाएं।